गीता में जीवन का सार विस्तार से बताया गया है। पहला मंत्रक शांत स्वभाव से काम करें। इससे हमें यह सीख मिलती है कि कठिन समय में भी अपना शांत स्वभाव नहीं छोड़ना चाहिए। तीसरा मंत्रक कभी हार न मानना बुरा समय आने पर उनका मन कभी नहीं घबराता था। उन्होंने विप्रीत परिस्थितियों का साहस्पूर्वक सामना किया। उनका मानना था कि बुरे वक्त में सोच समझ कर काम करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने कभी हार न मानने का संदेश दिया था। हमें अंत के लिए प्रयास करते रहना चाहिए, भले ही परिणाम हमारे पक्ष में न हो। चौथा मंत्र मित्रता बनाए रखें। कृष्ण और सुदामा की मित्रता को कौन नहीं जानता। ये दोस्ती न सिर्फ दोनों के बीच प्यार की वजह से, बलकि एक दूसरे के प्रती सम्मान की वजह से भी मशूर है। लेकिन आज के समय में दोस्ती का असली मतलब कोई नहीं जानता। श्री कृष्ण ने सदैव अपने मित्र सुदामा और अर्जुन का साथ दिया। पांचवा मंत्र, माता पिता का सदैव सम्मान करें। श्री कृष्ण का जन्म देवकी ने किया था, लेकिन उनका पालन पोशन गोकुल में यशोदा और राजा नंद ने किया। यह जानते हुए भी कि उनके अपने माता पिता उनसे दूर है। श्री कृष्ण उनसे पूरे हृदय से प्रेम करते थे। उनके आदरसतकार में कोई कसर न छोड़े।